नमस्कार नेश्टर फिर में आपका स्वागत है मैं हूं कुमार और देखिए भारत का टाटा गुरूप इलेक्टोनिक मैनुफेक्चिंग के फिल्ड में काफी एग्रेसिवली पुश कर रहा है एपल के आइफोन की तरह टाटा गुरूप भारत में एक सेमी कंड़क्टर चिप मैनुफेक्चिंग प्लांट लगाना चाता है जिसमें भारत की अपनी कंपनी टाटा गुरूप भारत के लिए सेमी कंड़क्टर चिप्स बनाए जिसमें भारत के लिए सेमी कंड़क्टर चिप्स बनाए जाएंगी अब यह जो टाटा गुरूप का मोस्ट एमबीशियस प्लान है भारत में सेमी कंड़क्टर चिप्स बनाने का उसको लेकर रिसेंट निउस ये है के टाटा ग्रूप की ताइवान की दो मेन कंपनीज के साथ बात चीज चल रही है गुजरात के धोले रखे इस प्लांट की पार्टनर्शिप को लेकर देखें आप लोग जानते हैं कि सेमी कंड़क्टर चिप मैनुफेक्चिंग एक हाईली एडवांस टेकनलोजी है और भारत में फिलाल किसी भी कंपनी के पास अब इस चीज की एक्सपर्टीज नहीं है और इसलिए जरूरी है कि भारत की कोई भी बड़ी कंपनी वो किसी ऐसी कंपनी के साथ पार्टनर्शिप करे पहले जिसके पास इस फिल्ड में ओर लेडी एक्सपर्टीज हो और यहाँ पर Tata Group लीड लेता हुआ दिखाये दे रहा है फिलाल Tata Group ताइवान की जिन दो कंपनीज के साथ पार्टनर्शिप की बातचीत कर रहा है या संभावनाई तलाश रहा है उन में से एक है पावर चिप सेमी कंड़क्टर मैनुफेक्चिंग कॉर्परेशन यानि PSMC और दूसरी है UMC ग्रूप आप लोग को मालू मैं के ताइवान सेमी कंड़क्टर चिप मैनुफेक्चिंग का हब है और ये दोनों कंपनियां एस फिल्ड में काफी जानी मानी कंपनी हैं देखे टाटा संस के चेर्मेन एंच चंदर सेखर ने अपने एनॉसमेंट में ये भी किलियर कर दिया था के वो 2024 में ही गुजरात के धुलेरा प्लांट में चिप मैनुफेक्चिंग स्टार्ट करना चाते हैं और इसलिए हो सकता है जल्दी आपको इन्यूस सुनने को मिल जाए के टाटा गुरूप की ताइवान की एक कंपनी के साथ पार्टनर्शिप डील हो गई है फेलाल टाटा गुरूप का एम है के वो अपने गुजरात के धुलेरा प्लांट में 65 नैनोमीटर नोड्स की मैनुफेक्चिंग करेगा और बाद में वो मूव करेगा 48 नैनोमीटर और 28 नैनोमीटर नोड्स के लिए वेज सपोर्ट अप्लिकेशन रेंजिंग फ्रूम दे ग्राफिक प्रोसेसर यूनिट तो कंजूमर इलेक्टोनिक्स एंड दे इंटरनेट ओफ तिंग देखें जो चिप का साइज है 65 नैनोमीटर, 48 नैनोमीटर या 28 नैनोमीटर जितना चोटा ये साइज होगा, उसका मतलब ये कि उस चिप पर उतने ही जादा ट्रांजिस्टर से लगे होगे और उसकी परफोर्मेंस इतने ही जादा होगी, यानि साइज बड़ा 65 नैनोमीटर तो परफोर्मेंस कम और अगर साइच छोटा यानि 28 ननोमीटर तो परफोमेंस जादा साथी चिप का साइच जितना कम होता है उसके थूँ जादा कम्प्यूटिंग टास्क की जा सकती है एट ए लोवर टेंप्रिचर तो जाहिर है जितनी छोटी सेमी कंड़क्टर चिप उतनी ही जादा एडवांस टेकनोजी एस प्लांट को लेकर न्यूज ये है के टाटा ग्रूप ने गुजरात में वहां की सरकार के साथ ओलेडी लेंड की डील कर भी ली यानि लेंड फाइनल हो चुका है अब पार्टनर की तरास जा रही है इस प्लांट की जो इनिशिल कैपेसिटी होगी वो होगी 25,000 वेफर्स पर मन इसका मतलब यह है के वहां पर लगबग हर दिन 700 से लेकर 1000 सेमी कंड़क्टर चिप्स बनेंगे देखें सेमी कंड़क्टर फिल्ड में वेफर का मतलब है एक पतली सी सेमी कंड़क्टर की स्लाइस यह जो आप देख रहे हैं इसे कहा जाता वेफर और इसी को यूज किया जाता है इंटिग्रेटिट सर्किट्स बनाने के लिए या आप कहें सेमी कंड़क्टर चिप्स बनाने के लिए तो भारत का Tata Group गुजरात में वेफर्स भी बनाएगा और सेमी कंड़क्टर चिप भी इसका मतलब यह कि यह आने वाला प्लांट एक कम्प्लीट मैनुफेक्चिंग प्लांट होगा ना कि टेस्टिंग और पैकेजिंग प्लांट सेमी कंड़क्टर चिप की कम्प्लीट मैनुफेक्चिंग के लिए भारत सरकार के पास फिलहाल दो बड़े प्रपोजल्स है एक प्रपोजल है इसराइल की टावर सेमी कंड़क्टर का जो भारत में नाइन बिलियन युए जोलर्स के इन्वेस्टमेंट के साथ एक चिप मैनुफेक्चिंग प्लांट लगाना चाहती है और अब ऐसा ही दूसरा बड़ा प्रपोजल है बारत सरकार के सामने टाटा ग्रूप का आप थोड़ा बात करते हैं ताइवान की उन कंपनीज की जिनके साथ टाटा ग्रूप की नेगोशेशन्स चल रही है और में एक है United Micro Electronics Corporation यानी UMC इसको इस्टेब्लिश किया गया था 1980s में ये ताइवान की पहली सेमिकंडक्टर कंपनी है फ्रोम स्टेट ओन ITRI यानी Industrial Technology Research Institute UMC पूरी दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी फाउंडरी है सेमिकंडक्टर चिप मेनुफेक्टिंग को लेकर और्ज का रेवेन्यू 2023 में था लगबग 222 बिलियन न्यू ताइवानीज डोलर देखें NT यानी New Taiwanese डोलर और एक ताइवानीज डोलर होता है लगबग 31.46 यूएस डोलर के इक्वल इस कंपनी का एड़कॉर्टर है ताइवान के सिंचु में और इस मामले में ताइवान की सबसे बड़ी कंपनी TSMC से ही पीछे है फिलाल इस कंपनी के 400 mm फैब्स हैं एक ताइवान में एक सिंचापूर में एक चाइना में और एक जापान में और ये एक बहुत बड़ी सप्लायर है ओटोमोटिव इंडस्टी के लिए वहीं अगर दूसरी कंपनी की बात करें जिसका नाम है पावर चिप सेमी कंड़क्टर मैनुफेक्टरिंग कॉर्परेशन यानि PSMC ये कंपनी में लिए डील करती है मेमोरी चिप्स और इंटीग्रेटिट सरकिट्स में ये दुनिया की साथवी सबसे बड़ी सेमी कंड़क्टर फाउंडरी है रिसेंट्ली सी कंपनी ने एक 5.3 बिलियन यूए डोलर्स का चिप मेनफेक्टिंग प्लान्ट एनाउंस किया है जो लगेगा जापान में और 2023 में इस कंपनी की सेल भी थे रहा हूं 3.4 बिलियन न्यू ताइवानी डोलर्स इस कंपनी का एड़कॉर्टर भी ताइवान के सिंचु प्रोविंस में है रिसेंट लिए भी आप लोग को याद होगा टाटा ग्रूप ने अनाउंस किया है के वह आसाम के जागी रोड में लगबग 25,000 करोड इंवेस्टमेंट के साथ एक सेमी कंड़क्टर एसेंबली टेस्टिंग प्लांट लगाएगा भारत का टाटा ग्रूप अपनी इलेक्टोनिक मेनुफेक्चिंग को लेकर कितना सीरियस है इसका अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि कुछ टाइम पहले ही उसने अपने सपनों को साकार करने के लिए इंटल फांडरी सर्विस के प्रिजडेंट रंदीर ठाकुर को हायर कियाता है जिट टाटा इलेक्टोनिक्स चीफ एग्जेक्टिटी ओफिसर रिसेंटली टाटा ने अप्लाइड मेटेल के स्री निवास सत्या को भी हायर किया है वो उस कंपनी के भारत के सेमी कंड़क्टर प्रोड़क्ट ग्रूप के प्रेजडेंट थे और वो टाटा इलेक्टोनिस के चीफ सप्लाई चेन ओफिसर होंगे और साथी टाटा के कंपोनेंट बिजनिस के प्रेजडेंट इससे पहले आप लोगों ने सुनाई होगा के टाटा ने ताइवान की विस्टोन कंपनी के एपल मेनफेस्चिंग प्लांट को टेक ओवर कर लिया है वह ही बारत का टाटा ग्रूप होसूर में भी एक आईफोन मेनफेस्चिंग प्लांट मना रहा है विदे इन्वेस्टमेंट ओफ फाइफ थाउजन करोड और जो फैला होगा पांस सो एकड में और उसमें एम्प्रोईमेंट मिलेगा पंद्रे हजार लोगों को फेलार इस फीडियो में इतना ही नेस फीडियो में जल्द मिलेंगे धन्यवाद